दोस्तों 2023 में अगर आप भी एक नया चैनल बनाना चाहते हैं, नया youtube channel बनाना चाहते हैं जिससे आपका youtube channel ग्रो हो और आप महीने का घर बैठे पैसा कमा सको, ठीक है। तो youtube channel बनाना सिखाने वाला हूँ कैसे आपने चैनल बनाना है जिससे आपका चैनल जल्दी ही ग्रो हो जाएगा, ठीक है। सेटिंग्स बताऊंगा कुछ जिससे आपका चैनल ग्रो हो जाएगा, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना अगर आप चैनल पर नए हो, ठीक है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपने youtube channel बनाना है। सबसे पहले आपको कोई भी जीमेल बना लेना है, ठीक है, आपने चैनल का, ठीक है, जीमेल बनाना है। उसके बाद आपने उसी जीमेल पे आ जाना है जो आपने बनाया हुआ है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, ठीक है। तो मान लीजिए मैं, ये मेरा चैनल है, ठीक है, मैं चले जाता हूँ इस पर, ठीक है, टेक्निकल दोस्त, ये मेरा चैनल है। अब मैं यहाँ से क्या करूँगा, यहाँ से मैं कुछ यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट करने वाला हूँ, तो आपको बता देता हूँ क्या करना है, ठीक है। यहाँ से हमने सेटिंग्स पे चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे जनरल है हमारे पास, ठीक है, यहाँ से कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। हमने चैनल बनाने के लिए हमने यहाँ पे गूगल स्विच अकाउंट पे क्लिक कर लेना है, उसके बाद एडिट चैनल पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ से आपका चैनल ऑटोमेटिकली बन के तैयार हो जाएगा। अब कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स होती हैं जो आपको अपने चैनल पे करनी होती हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको यहाँ पे कुछ लोगो क्रिएट कर लेना है, जैसे कि आप टेक्निकल चैनल का बना रहे हो तो जैसे आपने टेक्निकल परवीन आपके चैनल का नाम है तो आपने ये लोगो जो है वो लगा देना है, ठीक है। सिंपल सी बात, आपने लोगो लगाना है, ठीक है। उसके बाद ये जो आप सेकंड नंबर पे देख पा रहे हैं, ठीक है, ये आपका है बैनर का, ठीक है, यूट्यूब बैनर का, ठीक है। ये वाला जो ऑप्शन आप देख पा रहे हैं ना, ये है आपका बैनर का। यहाँ से आप बैनर लगा सकते हैं अपना, ठीक है। इस पर मैं क्लिक करूँगा, देख सकते हैं यहाँ पे बैनर का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। उसके बाद हैंडल अपना आपका खुद क्रिएट हो जाएगा। जब आप चैनल नेम डालोगे तो आपका हैंडल खुद क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चैनल यूआरएल भी आपका खुद क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद डिस्क्रिप्शन आपको खुद लिखना है, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है subscribe for YouTube tips and tricks, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको सब्सक्रिप्शंस अपने प्राइवेट रख लेने हैं। जो भी आपने चैनल सब्सक्राइब किए हुए हैं, अदर्स चैनल सब्सक्राइब किए हुए हैं, वो आपने प्राइवेट रख देने हैं, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट सेटिंग्स कुछ क्रोम के ऊपर बताता हूँ आपको। व्यू चैनल पे मैंने क्लिक कर लिया, ठीक है। यहाँ पे देख पा रहे हो ये मेरा इस तरीके से चैनल खुल के आ जाएगा, ठीक है। ये वाली सेटिंग्स आपको कर लेनी है, ठीक है। Keep all my subscriptions private, ठीक है। ये मैंने यहाँ से कर दी। उसके बाद मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि कैसे आपने जो है इसका करना है, ठीक है। तो यहाँ से आपने क्रोम पे चले जाना है, सीधा अपना चैनल ओपन कर लेना है, ठीक है। क्रोम पे मैं चले जाता हूँ और अपना चैनल ओपन कर लेता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपने ये वाला मैंने चैनल ओपन कर लिया अपना, ठीक है। चैनल ओपन कर लिया है मैंने अपना। और अब मैं आपको कुछ सेटिंग्स बताने जा रहा हूँ जो कि आपको अपने चैनल पे करनी होती है। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से सेटिंग्स वाले आइकन पे आ जाना है। यहाँ पे नीचे जैसे आप स्क्रॉल करोगे, ठीक है, नीचे जैसे आप यहाँ पे जूम करके नीचे स्क्रॉल करोगे, यहाँ पे आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन दिख जाएगा, वहाँ पे आपने सिंपली टैब कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे, जैसे कि जर्नल का दिख जाएगा, चैनल का दिख जाएगा, अपलोड डिफ़ॉल्ट का दिख जाएगा, परमिशंस, कम्युनिटी एग्रीमेंट्स, कुछ इस तरीके के ऑप्शन आपको दिख जाएंगे, ठीक है। करेंसी यहाँ पे आप अपनी मर्ज़ी से चूज़ कर सकते हो, इंडिया की करेंसी भी आप रख सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं रख लेता हूँ इंडिया की I N R, ठीक है, यहाँ पे इंडिया की रख दी मैंने, ठीक है। उसके बाद चैनल पे चले जाऊँगा, ठीक है। चैनल पे आने जाने के बाद यहाँ पे आपने एक कंट्री ऑफ रेजिडेंस सेलेक्ट कर लेना है, जैसे मैंने यहाँ पे इंडिया किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा कीवर्ड्स का। यहाँ पे आपको अपने टॉपिक के रिलेटेड कीवर्ड्स डालने हैं, ठीक है। अपने चैनल के रिलेटेड कीवर्ड्स डालने हैं। जैसे मान लीजिए आपका टेक्निकल का चैनल है तो आपने डाल देना है how to increase views on YouTube, how to increase watch time, how to increase subscribers, कुछ इस तरीके के कीवर्ड्स आपने डाल देने हैं और अपने चैनल का नाम भी यहाँ पे डाल देना है, ताकि ताकि आपका चैनल जो है सर्च में आ जाए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एडवांस सेटिंग्स पे आपने आ जाना है, बाकी इसमें कुछ भी नहीं करना आपको नीचे, ठीक है। उसके बाद एडवांस सेटिंग्स में आना है और अगर आपका चैनल किड्स के लिए है, ठीक है, तो आपने yes it is this channel made for kids, ठीक है, ये कर देना है। अगर आपका किड्स के लिए नहीं है तो आपने नो करना है। अगर आपका यहाँ पे रखना चाहते हैं I want to review this settings for every video, हर एक वीडियो के लिए आप देखना चाहते हैं कि मेरी कौन सी वीडियो किड्स के लिए है और कौन सी नहीं है, तो वो आप रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपने जो है एडसेंस का लिंक, अकाउंट लिंक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपने इतना कुछ खास सेटिंग्स नहीं करनी है। फ्यूचर एलिजिबिलिटी में आपने यहाँ पे यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें इनेबल करनी है, जैसे कि स्टैंडर्ड फीचर्स की अगर हम बात करें तो वीडियो अपलोड कर सकते हो, प्लेलिस्ट आप क्रिएट कर सकते हो, इसको इनेबल करना है, ठीक है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको दूसरा नंबर है इंटरमीडिएट फीचर्स, जैसे कि आपकी वीडियो पंद्रह मिनट की है तो आप उसमें एड्स लगा सकते हैं, कस्टम थंबनेल लगा सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद डेली वीडियो अपलोड के आप जो है यहाँ पे क्या कर सकते हो, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बता रहा है वीडियो लॉन्गर देन फिफ्टी मिनट्स, ठीक है, कस्टम थंबनेल आप लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कुछ एडवांस फीचर्स आपके मांगेगा, जैसे कि आप डेली की वीडियोस कितनी अपलोड कर सकते हो, अपलोड मोर वीडियोस, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस जो है वो डेली अपलोड कर सकते हो, तो उसके लिए यहाँ पे वेरिफिकेशन कुछ यहाँ पे आपकी होती है, ठीक है, तो ये आपको कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद अपलोड डिफ़ॉल्ट्स में आते हैं हम, तो यहाँ पे आपने जो है इसमें कुछ टाइटल वगैरह नहीं रखना है, विजिबिलिटी आपने यहाँ पे सिलेक्ट अनलिस्टेड कर देनी है, ठीक है। उसके बाद एडवांस सेटिंग्स में आना है आपने और यहाँ पे लाइसेंस जो है स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस रखना है। उसके बाद अगर आपकी कैटेगरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी, अगर आप टेक से रिलेटेड वीडियोस बनाते हो, यूट्यूब टिप्स टिप्स से रिलेटेड वीडियोस बनाते हो, तो यहाँ पे आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद वीडियो लैंग्वेज इसका जो है सेटिंग्स आपने नहीं करना है अभी, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पे show how many viewers like this video इसको टिक रखना है। उसके बाद यहाँ पे आपने अलो ऑल कमेंट्स भी क्लिक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपने परमिशन वगैरह पे जाना है, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है इसमें। उसके बाद कम्युनिटी आएगा, ठीक है, यहाँ पे भी आपको कुछ सेटिंग नहीं करनी है। एग्रीमेंट्स में भी आपको कुछ सेटिंग नहीं करनी है, यहाँ से आपने सिंपली सेव कर लेना है। यहाँ से आपकी सेटिंग्स हो जाने के बाद आपका यूट्यूब चैनल बन जाएगा। उसके बाद आपने यूट्यूब चैनल के ऊपर वीडियोस डाल देनी है, आपका यूट्यूब चैनल ग्रो हो जाएगा।